राजेश्वरी और मनोज की शालिनी नाम की एक गोरी बेटी थी, जिसके बहुत ज़्यादा नखरे थे। वहीं दूसरी ओर मनोज की पहली स्वर्गवासी पत्नी की बड़ी बेटी काजल थी, जो बिल्कुल अपने नाम की तरह काली थी। इसी वजह से शालिनी ने कभी काजल को अपनी बहन के रूप में नहीं अपनाया। वो उससे बहुत चिढ़ा करती थी। वक्त के साथ दोनों बड़ी हो जाती हैं। दोनों बहनें एक ही कॉलेज में जाती थी। शालिनी काजल को अकेला छोड़कर आ जाया करती थी। घर आने के बाद राजेश्वरी शालिनी से कहती है,
शालिनी, तू अकेले क्यों आ रही है? अपनी बड़ी बहन के साथ क्यों नहीं आई? दोनों का कॉलेज एक साथ ही है ना?
माँ, आप उस काली लड़की को ना बार बार मेरी बहन मत बताया करो। मैं उससे कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती हूँ। उसकी वजह से कॉलेज की लड़कियाँ मेरा मज़ाक उड़ाती हैं। मुझे उसकी छोटी बहन बोलती हैं, काली कोयली कहीं की।
बेटा तुम दोनों कब प्यार से रहने लगोगी, मुझे ये वो तारीख लिख कर बता दो। काजल तुम्हारी बड़ी बहन है, थोड़ा तो उसे प्यार सम्मान दिया करो।
प्लीज़ पापा, मेरे बस की बात नहीं है, मैं अपना और मज़ाक नहीं उड़वा सकती।
अरे काजल बेटा तू आ गई। बेटा तू शालिनी की बात का बुरा तो नहीं मान रही ना? देख वो छोटी है।
कोई बात नहीं मम्मी पापा, मुझे आदत ही हो गई है, और वैसे भी वो मेरी छोटी बहन है, मुझे इतना बुरा नहीं लगता। ऐसा कहकर दोनों अपने कमरे में चली जाती हैं।
राजेश्वरी, हम दोनों अपने बच्चों को इतना प्यार करते हैं, यहाँ तक कि तुमने कभी भी काजल को सौतेला महसूस नहीं होने दिया, लेकिन शालिनी ने हमेशा जताया है। हम ऐसा क्या करें कि दोनों बहन प्यार मोहब्बत से रहने लगे।
मैं तो कहती हूँ मनोज जी, क्यों ना हम दोनों बहनों की शादी एक ही घर में करवा देते हैं। क्या पता वहाँ बहनों की तरह रहने लगे, दूसरों के घर में एक दूसरे की मदद करें। और पंडित जी ने मुझे एक जगह रिश्ता भी दिखाया है।
ऐसी बात है तो हम उस रिश्ते को देख लेते हैं। दोनों दामाद अच्छे हुए तो अपनी बेटियों की शादी उनसे कर देंगे।
राजेश्वरी और मनोज इस सुझाव से खुश हो जाते हैं। फिर कुछ ही दिनों में सावित्री के दो बेटे प्रीतम और किशन को देखकर अपनी बेटियों के लिए रिश्ता पक्का कर देते हैं और शुभ मुहूर्त देखकर अपनी दोनों बेटी की शादी प्रीतम और किशन से कर देते हैं, जिसके बाद दोनों बहन अपनी समझदारी से नई नई ससुराल को संभाल लेती हैं। लेकिन कुछ ही दिनों में शालिनी अपने रंग दिखाने लगती है। एक दिन वो प्रीतम की कॉफी में ज्यादा चीनी डाल देती है। खुद को बहुत समझदार समझती है ना मेरी बड़ी बहन कल्लो माई, लेकिन मैं इसे चैन से ससुराल में भी जीने नहीं दूंगी। अभी जेठ जी की इस कॉफी के पीछे जो सुनाएंगे ना इसे, मजा ही आ जाएगा। इतना बोलकर शालिनी फ्रिज में से जूस निकाल कर पीती है और काजल अपने पति को जब कॉफी देती है तो कॉफी फेंक कर प्रीतम कहता है,
काजल, ये तुमने कॉफी में इतनी चीनी क्यों डाली है? अकल नहीं है क्या जरा सी भी, या बनाना भूल चुकी हो?
अजी, मैंने आपके लिए एक ही चम्मच चीनी डाली थी, फिर इतनी ज्यादा कैसे हो गई?
शर्म करो, झूठ बोलने की भी कोई हद होती है। पता नहीं कहाँ ध्यान लगा रहता है तुम्हारा। ठीक से खाना पीना भी नहीं बनाती आजकल। एक तो तुम्हारी काली सूरत होने के बाद भी मैंने तुम्हें अपनाया, कम से कम मेरी जिंदगी और झंड मत करो।
माफ कर दीजिए, अब मैं दोबारा ऐसा नहीं करूंगी। ये नजारा शालिनी खिड़की से देखकर बहुत खुश हो रही थी। वहीं कुछ देर बाद जब काजल पोंछा लगा रही थी तभी शालिनी चुपके से वहां और पानी डाल देती है। अब मजा आएगा जब माँ जी यहाँ आकर फिसल जाएंगी और मेरी प्यारी बड़ी काली बहन और जेठानी को खूब सुनाएंगी तो मेरे दिल को सुकून पहुंचेगा। इसने मेरी शादी से पहले जिंदगी बर्बाद करी थी, मैं इसे ससुराल वाली जिंदगी बर्बाद कर दूंगी। <laughs> तभी सावित्री वहां आते ही रपट जाती है।
आई मोरी मैया, मैं तो गिर गई कृष्ण कन्हैया, मेरी टूटी कमरिया। अरे बाप रे बाप, कोई तो उठाओ। ओ कलूटी, अच्छा तो तू यहाँ पोछा लगा रही है, ठीक से काम करना नहीं आता, तोड़ दी ना मेरी कमर।
अरे माँ जी, आप यहाँ पर कैसे गिर गई? मैंने तो अभी यहाँ पर सुखा दिया था। माफ कर दीजिए, मुझसे गलती से हो गया।
करम जली कल मुँह ही कहीं की, एक काम ठीक से नहीं होता तुझसे। एक तो अपने काली बेटी को तेरे माँ बाप ने मुझे मर दिया।
माँ जी, मैं आपको कमरे में चलकर दवाई लगा देती हूँ, आइए। कमरे तक ले जाते जाते सावित्री काजल को बहुत खरी खोटी सुनाती है। वक्त गुजरता है। शालिनी खुद तो कोई काम नहीं करती थी और काजल के किए काम में नुक्स निकालती थी या काम को बिगाड़ दिया करती थी। वहीं काजल के दो बच्चे होते हैं, एक गोद का था, दूसरा बच्चा पाँच साल का था। साथ ही शालिनी आठ महीने की प्रेग्नेंट थी। इस बीच भी वो कोई काम नहीं किया करती थी। एसी में महारानी की तरह बिस्तर पर पड़ी रहती थी। माँ जी, ओ माँ जी, मुझे भूख लग रही है, खाने के लिए कुछ ले आइए। शालिनी की आवाज सुन सावित्री और काजल हाथ में जूस और नाश्ता लेकर आते हैं। माँ जी, मैंने आपको बुलाया था, अपनी काली बहन को नहीं। अगर इसका परछावा मेरे बच्चे पर पड़ा तो मेरा बच्चा भी इसकी तरह काला हो जाएगा, जो मैं बिल्कुल नहीं चाहती।
अरे बहू, इतना कड़वा होना भी ठीक बात नहीं है। आखिर वो तेरी बहन है, सौतेली ही सही और जेठानी भी, कुछ तो सम्मान दिया कर।
माँ जी, कोई जबरदस्ती है क्या जो मैं इसको अपनाऊं? हैं? बहुत हो गया, अब अपनी बहन को इस घर से निकाल कर ही रहूंगी। कोई बात नहीं माँ जी, मैं अपने कमरे में चली जाती हूँ। मुन्ना भी रो रहा है और रूही भी स्कूल से आ गई है। ये कहकर काजल अपने बच्चों को संभालने लगती है। वहीं शालिनी अपनी जरूरत के हिसाब से काजल को अपने कमरे में बुलाती थी, उससे पैर भी दबवाती थी। रात को प्रीतम के सोते समय उसका बेटा रात भर रोता है, जिससे वो नींद पूरी नहीं ले पाती। शालिनी रूही को प्रीतम की इम्पोर्टेंट फाइल दे देती है, जिसका वो एरोप्लेन बनाकर खेलती है। इस बात से प्रीतम को इतना गुस्सा आता है कि अपनी बेटी को चांटा मारकर कहता है,
बस बहुत हो गया। कभी रात को वो सोने नहीं देता तो कभी ये मेरी इंपॉर्टेंट फ़ाइल के पेज को एरोप्लेन बनाकर खेल रही है। मुझे तो परेशान ही कर दिया है दोनों बच्चों ने। ऊपर से इनकी काली माँ, आज तीनों को ही घर से बेदखल कर देता हूँ।
अरे आप इतनी सी बात के लिए उसे क्यों मार रहे हो? बेचारी रो रही है, माफ कर दीजिए।
बेचारी है हाँ? बाहर जाकर रहना।
ऐसा बोलकर प्रीतम काजल और उसके दोनों बच्चे समेत उसे घर से निकाल देता है। काजल बहुत मिन्नतें करती है, लेकिन प्रीतम उसकी एक बात नहीं सुनता, जिसके बाद काजल अपने दोनों बच्चों के साथ बाहर भटक कर बारिश आने पर एक पाइप के अंदर रहने लगती है। मम्मी, पापा ने मेरी वजह से आपको और मेरे भाई को घर से निकाल दिया ना। मैं पापा को सॉरी बोल दूंगी, फिर वो हमें घर में बुला लेंगे ना। मुझे सबकी याद आ रही है। तू चिंता मत कर, पापा हमें लेने आएंगे, उन्हें कोई गलतफहमी हो गई है। बस बस मुन्ना चुप हो जा, भूख लग रही है तुझे। इतना कहकर काजल अपने बेटे को पल्लू में दूध पिलाती है। वहीं शालिनी इस बात से खुश होकर अपने कमरे में कहती है, <laughs> आखिर मैंने इतने सालों का बदला आज मेरी सौतेली बहन से ले ही लिया। उसे और उसके बच्चों को इस घर से बेघर कर दिया। अब यहाँ सिर्फ मेरा राज होगा और मेरे होने वाले बच्चे का। अच्छा है मैंने उस काली कलोटी की बच्ची को जेठ जी की फाइल दे दी।
क्या ये सारी हरकत शालिनी तूने की है? तुझे शर्म नहीं आती? सुन लिया ना प्रीतम बेटा तूने।
शालिनी, तुमने ऐसा क्यों किया? मेरी भी बुद्धि इतनी भ्रष्ट हो गई थी कि मैंने अपने छोटे छोटे दोनों बच्चों और अपनी पत्नी को बेघर कर दिया। माँ, मैं उन्हें लेने जा रहा हूँ।
जा बेटा, मेरी बहू को लेकर आ। शर्म आती है मुझे तुम पर शालिनी कि तू मेरी बहू है। कम से कम गर्भवती के समय में तो उसके बच्चे का ख्याल रख लेती।
ऐसा कहकर दोनों उसके कमरे से बाहर निकलते हैं। इतने में शालिनी को लेबर पेन होता है और दोनों उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं। फिर प्रीतम काजल को ढूंढकर उसे भी हॉस्पिटल ले आता है, जहां शालिनी को एक प्यारा सा बेटा होता है और होश आने के बाद वो अपनी बड़ी बहन से कहती है, काजल, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है जो मैंने जिंदगी भर तुमसे नफरत की और जो तुम्हें घर से बेघर करवा दिया, वो तो माफी के लायक भी नहीं है। समझ में नहीं आ रहा किस मुंह से माफी मांगू। शालिनी, तूने मुझसे माफी मांग ली, यही मेरे लिए बहुत।